हेलो दोस्तों, आज इस video में हम आपकी पुस्तक के पार्ट चार तीसरी कसम के शिल्पकार शैलेंद्र के बारे में पढ़ेंगे और इसके जो रचनाकार है वो प्रहलाद अग्रवाल जी है। सबसे पहले तो जैसे कि हेडिंग से ही आपको पता चल गया होगा कि इस पार्ट में है क्या। जैसे कि जो तीसरी कसम है वो बॉलीवुड की यानी हिंदी सिनेमा की बहुत ही सुपर डुपर हिट मूवी है और इसके जो डायरेक्टर है, शिल्पकार है, शैलेंद्र जी है। तो इस पार्ट में हम यही जानेंगे कि इस पार्ट में किस तरीके के किरदार रहे, जो स्टोरी है वो क्या रही, शैलेंद्र जी ने किस तरीके से इस मूवी में काम किया, इन सभी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। पार्ट बहुत ही ईजी है और मैं ये ईजी भाषा में ही समझाने की कोशिश करूँगी। Video को अच्छे से और पार्ट को अच्छे से समझने के लिए लास्ट तक ज़रूर देखिए। Video अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिए, ना ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना भूलिए। तो जैसा कि हम पाठ की ओर बढ़ते हैं कि इस पाठ में जो गीतकार है, जो तीसरी कसम है, ये एक यादगार फिल्म है। यानी ऐसे फिल्म जो बहुत कम छाप छोड़ती है। फिल्में तो बहुत बनती है लेकिन बहुत कम फिल्में ऐसी होती है जो जो दर्शकों के मन पे छाप छोड़ती है। ये फणीश्वर नाथ रेणु की अमर कृति पर आधारित है। जैसे कि आप लोग जानते ही हो, बहुत सी मूवी जो है नॉवेल्स पर, जैसे हैरी पॉटर भी है, एक बुक के ऊपर बनी हुई है, और हिंदी की बॉलीवुड, हमारी बॉलीवुड की भी बहुत सारी फिल्में हैं जो किताबों के ऊपर या हिंदी साहित्य की किसी रचना पर आधारित है। तो उसी तरीके से जो तीसरी कसम है ये फणीश्वर नाथ रेणु की एक रचना है और उसके ऊपर ये आधारित है। इस फिल्म ने संगीतकार के रूप में शैलेंद्र यानी जो म्यूजिशियन है उसके रूप में शैलेंद्र जी को बहुत प्रसिद्धि, अभिनेता के रूप में राज कपूर यानी जो एक्टर है राज कपूर साहब। राज कपूर मैं आपको बता दूं ये कपूर फैमिली से बिलोंग करते हैं, करीना कपूर, कर, कर, करिश्मा कपूर, रणबीर कपूर, तो ये उनके दादा हैं। तो राज कपूर तथा अभि एवं अभिनेत्री के रूप में वाहिदा रहमान को प्रतिष्ठित कर दिया है। और एक एक्ट्रेस के रूप में जो वाहिदा रहमान है उनको बहुत ही यानी इन सबको बहुत ज़्यादा ख्याति और प्रसिद्धि दिलवाई है इस फिल्म ने। संगम फिल्म की अभूतपूर्व, अभूतपूर्व यानी ऐसी जिसको हम इससे पहले कभी नहीं हुआ, संगम फिल्म की अभूतपूर्व सफलता ने राज कपूर को असीम आत्मविश्वास से भर दिया था। यानी राज कपूर साहब की एक फिल्म थी जिसका नाम था संगम, और वो फिल्म इतनी ज़्यादा हिट रही जिसकी वजह से जो राज कपूर थे उनके अंदर कूट कूट के जो था कॉन्फिडेंस था आ चुका था। उन्होंने इस फिल्म के बाद तभी चार फिल्मों के निर्माण की घोषणा कर दी और इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंस में वो आ चुके थे कि उन्होंने घोषणा कर दी कि वो चार फिल्म का निर्माण करेंगे। और वो चार फिल्में थी मेरा नाम जोकर, ये भी काफ़ी सुपर डुपर हिट फिल्म है, अजंता, मैं और मेरा दोस्त, सत्यम शिवम सुंदरम, ये भी बहुत सुपर डुपर हिट मूवी थी। अगर आपने इसमें से कोई भी नहीं देखी तो एक बार आप देखना ज़रूर, बहुत इंटरेस्टिंग कंटेंट है, बहुत पुराने ज़माने की फिल्में हैं तो आपको कुछ शायद इंटरेस्ट बिल्ड हो।
1965 में शुरू हुई मेरा नाम जोकर के निर्माण में छः वर्ष लग गए। यानी उस टाइम तो उन्होंने कॉन्फिडेंस में बोल दिया कि मैं चार फिल्मों का निर्माण करूंगा, लेकिन जब उन्होंने फिल्म का डायरेक्शन या फिल्म शुरू निर्माण का काम शुरू किया तो वहीं पर जो फिल्म थी मेरा नाम जोकर, उसको बनाने, आजकल तो दो दो महीने में फिल्में बन जाती है, लेकिन उस समय तकनीकी चीज़ें वीएफएक्स वगैरह नहीं था, तो उस समय फिल्में बनाना काफ़ी मुश्किल था। तो उस समय जो फिल्म थी उसको बनने में ही छः महीने, छः साल लग गए, सॉरी। इन छः साल के अंतराल में उन्नीस सौ छियासठ में उनकी अभिनीत फिल्म तीसरी कसम प्रदर्शित हुई। और जब ये फिल्म की शूटिंग चल रही थी मेरा नाम जोकर, उसी दौरान उन्नीस सौ छियासठ में उनकी जो, जिसमें उन्होंने एक्टिंग की थी तीसरी कसम, थिएटर्स पे आ गई थी। तीसरी कसम फिल्म शैलेंद्र की जीवन की पहली और अंतिम फिल्म है। अब शैलेंद्र की पहली और अंतिम फिल्म इसलिए कह सकते हैं, ऐसा नहीं कि उसके बाद शैलेंद्र जी की डेथ हो गई, नहीं, मतलब एक ऐसी फिल्म पे वो काम करना चाहते थे, पहली हो और आखिरी हो, उसके बाद उन्होंने कोई फिल्म बनाने का काम नहीं किया। इस फिल्म को राष्ट्रपति स्वर्ण पदक मिला, यानी अवार्ड भी मिले तथा इसे कई अन्य पुरस्कार भी दिए गए। इस फिल्म में शैलेंद्र के संवेदनशीलता पूरी ईमानदारी के साथ जीवंत हो उठी है। यानी जो शैलेंद्र जी थे उन्होंने पूरी जो इमोशंस थे इस फिल्म के, के अंदर कूट कूट के भर दिए। पूरी फिल्म जो थी प्रैक्टिकल थी, पूरी फिल्म में यथार्थ था, पूरी फिल्म में सामाजिकता को दिखाया गया था। कुछ भी ऐसा नहीं था जो शोशा था या दिखावा किया गया था या जो चीज़ें नहीं होती वो भी हो रही थी, ऐसा कुछ नहीं था। इसमें उनकी पूरी जो संवेदनशीलता थी, जो पूरे इमोशंस इस फिल्म के साथ जुड़े हुए थे, वो पूरी ईमानदारी के साथ उन्होंने उसके अंदर जीवंत उसको जगा दिया था। शैलेंद्र ने राज कपूर की भावनाओं को शब्द दिए हैं, यानी शैलेंद्र जी ने जो राज कपूर की जो भावनाएं थी, जो भी वो एक्टिंग के दौरान डायलॉग्स बोल रहे, शैलेंद्र जी ने उन्हें शब्द दिए हैं। राज कपूर उनकी ज़िंदगी भर के दोस्त थे और जो राज कपूर थे वो शैलेंद्र जी के दोस्त थे, रह चुके हैं। राज कपूर ने इसके लिए अपना पारिश्रमिक एक रुपया मांगकर शैलेंद्र को हैरान कर दिया था। यानी कि जब शैलेंद्र जी, जब फणीश्वर नाथ रेणु जी की उन्होंने कहानी पढ़ी और उस कहानी को पढ़ के उनको लगा कि मुझे उसके ऊपर फिल्म बनानी चाहिए, और इससे पहले उन्होंने कोई शब्द फिल्म का, का निर्माण का काम नहीं किया था, वो इंडस्ट्री के साथ जुड़े हुए थे बट वैसे लेवल पे नहीं थे। सिर्फ और सिर्फ उनका जो दोस्त था इंडस्ट्री में वो आ, पुराने दोस्त जो थे राज कपूर जी थे। लेकिन उन्होंने बिना, उनको लगा कि मुझे इस पर फिल्म बनानी चाहिए और उन्होंने राज कपूर जी को अप्रोच किया और राज कपूर ने मजाक के तौर पे, एक दोस्त के साथ मजाक के तौर पे कहा कि मैं तुमसे इसका पूरा एडवांस लूँगा। तो उस समय जो थे शैलेंद्र जी डर गए कि मेरे दोस्त ने मुझसे ऐसे बोला, मैं कहाँ से इसको एडवांस दूंगा, अभी तो मैं जस्ट स्टोरी सुनाने आया हूँ। तो राज कपूर जी ने उनके साथ मजाक किया था और उन्हें हंसते हुए कहा था कि मेरा पूरा पारिश्रमिक जो एडवांस है, यानी जो मैं पूरी फिल्म के दौरान जो लूँगा, जो भी पैसे मैं लूँगा, वो सिर्फ और सिर्फ एक रुपया होगा। तो शैलेंद्र एक भावुक हृदय के कवि थे।
उन्हें धन दौलत एवं यश की कामना नहीं थी, यानी कि ये जो फिल्म थी वो सिर्फ पैसा कमाने के लिए या प्रसिद्धि प्राप्त करने के लिए नहीं बनाना चाहते थे, वो अपनी आत्मसंतुष्टि के लिए इस फिल्म को बनाना चाहते थे। इतनी बढ़िया फिल्म को कठिनाई से वितरक मिल पाए, और जबकि इतनी अच्छी फिल्म थी जिसमें अंदर उन्होंने पूरे इमोशंस डाल दिए थे, लेकिन उसके बाद भी जो फिल्म के गाने थे वो पहले से हिट हो रहे थे, उसके बाद भी पता नहीं क्यों जो थे इनको डिस्ट्रीब्यूटर्स नहीं मिल रहे थे कि जो फिल्म थी उसके जो जो उसमें पैसा लगा है उसको डिस्ट्रीब्यूट करे, उसका प्रमोशन करे, उनको डिस्ट्रीब्यूटर्स नहीं मिल पा रहे थे। इसकी नायिका वाहिदा रहमान थी, जैसे कि हमने बात की थी। उस समय वाहिदा की लोकप्रियता सातवें आसमान पर थी। सातवें आसमान पर होना यानी एक मुहावरा है कि वो उस टाइम में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल थी। इस फिल्म का कोई प्रचार नहीं हुआ, अतः फिल्म कब आई और कब चली गई मालूम ही नहीं पड़ा। यानी इस फिल्म का कोई प्रमोशन नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कोई एड्स नहीं आई है, और कब ये फिल्म आई है, कब हॉलों से हट चुकी है, किसी को कुछ भी नहीं पता चला। तीसरी कसम फिल्म ने हिंदी साहित्य रचना के प्रति पूरा न्याय किया है, और जो तीसरी कसम फिल्म जो बनी है वो साहित्य रचना के प्रति पूरा न्याय किया। यानी ऐसा नहीं कि किसी सक्सेसफुल रचना को उठा लिया और उसके ऊपर फिल्म बना डाली, जैसी उस रचना को सक्सेस मिली है वैसी मूवी को वो सक्सेस हासिल नहीं हुई, नहीं। फिल्म जगत में उस रचना को उतनी ही प्रसिद्धि मिली, उतनी ही वो सक्सेस मिली और उतना ही उसके साथ न्याय किया, जैसा उसमें लिखा है वैसा ही उसको दिखाया गया, उसमें किसी तरह का कोई उथल पुथल या किसी तरह का कोई चेंजेस नहीं किए गए, जैसा है उसको वैसा ही दर्शकों के सामने प्रस्तुत किया। अभिनय की दृष्टि से तीसरी कसम राज कपूर की जिंदगी की सबसे हसीन फिल्म है। इस फिल्म में वह मासूमियत के चरमोत्कर्ष को छूते, यानी वो इसमें जो हीरामन उनका कैरेक्टर है, जितना मासूम और जितना भोला उसको दिखाया जाना है उतना ही वो कैरेक्टर को जस्टिफाई यहाँ पे राज कपूर साहब अपने आप को करते हैं। फिल्म जागते रहो में राज कपूर के अभिनय की बहुत प्रशंसा हुई, यानी राज कपूर साहब की बहुत सी फिल्में हैं जिनको सक्सेस मिले, लेकिन तीसरी कसम राज कपूर ने अभिनय के करके हीरामन के पात्र को स्वयं में जिया है। और तीसरी कसम में जब हीरामन का उन्होंने रोल किया है, एक्टिंग की है, वो उन्होंने एक क्लासिक रोल किया है। तीसरी कसम में राज कपूर का महिमामय व्यक्तित्व पूरी तरह ही हीरामन की आत्मा में उतर गया। यानी ये बताया गया है कि हीरामन का जो कैरेक्टर राज कपूर जी ने निभाया है ये पूरी तरीके से जस्टिफाई है, उनके अलावा शायद ये रोल कोई और उस खूबसूरती से नहीं निभा पाता जिस खूबसूरती से राज कपूर जी ने निभाया है। तीसरी कसम की पटकथा मूल कहानी के लेखक फणीश्वर नाथ रेणु ने स्वयं कथा तैयार की थी। यानी जो तीसरी कसम की जो पटकथा थी, जो भी पटकथा लिखी जाती है, वो पूरा का पूरा कहानी जो थी वो फणीश्वर नाथ रेणु जी ने स्वयं बनाई थी। कहानी का रेशा रेशा उनकी छोटी छोटी बारीकियां फिल्म में पूरी तरह उतर रही है। यानी कई बार क्या होता है, फिल्में हम देखते हैं फॉर एग्जांपल आजकल की किसी लेटेस्ट फिल्म को ले लेते हैं कि इतना पैसा खर्च किया गया है, इतना वीएफएक्स लगाया गया है, उसके बाद भी वो फिल्म जो है उस हिसाब से दर्शकों को एंटरटेन नहीं कर पाती, अपने आप को जस्टिफाई नहीं कर पाती जैसा उसे करना चाहिए। इतना बजट के साथ भी कैरेक्टर्स उस तरीके से नहीं हैं, उस तरीके से उनको बिल्ड नहीं किया गया है। लेकिन जो तीसरी कसम फिल्म है, जैसी उसकी स्टोरी है वैसे ही कैरेक्टर्स है, जैसा उनका स्वरूप है वैसा ही उन्होंने उन कैरेक्टर्स ने निभाया है। तो इस तरीके से ये पूरी जो फिल्म है तीसरी कसम, ये अपने आप में ही एक कहानी है। तो इस तरीके से ये पाठ जो है बहुत आसान है, तीसरी कसम फिल्म के बारे में बताया गया है। आशा करती हूँ आपको पाठ आसानी से समझ आया होगा। तब भी कोई डाउट हो बिना किसी हिचक के कमेंट ज़रूर कीजिए, कमेंट का रिप्लाई मिलेगा ही मिलेगा। अगर आप किसी और चैप्टर्स पे video जल्द से जल्द चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। Video अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ना ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना भूलिए। धन्यवाद।